दोस्तों अगर मैं आपको बोलूँ कि आप GTA 5 जो कि ऑफिशियल पीसी वाले की बात कर रहा हूँ जो कंसोल्स के ऊपर है, वो उसको आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस के ऊपर खेल सकते हो, तो आप सब सोच रहे होगे मैं मजाक कर रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे यूट्यूब पे, बहुत सारे ट्रिक्स बताए होंगे जिसमें कहा होगा कि GTA 5 आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में खेल सकते हो, लेकिन उनमें से एक भी वर्क नहीं करेगा क्योंकि वो ऑफिशियल मेथड नहीं है। तो फाइनली यहाँ पे ऑफिशियल मेथड आ चुका है। पहले यार पुराने इंट्रो की तरह बात करनी शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं सुखचैन सिंह आप सबका स्वागत करता हूँ Android World की एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं GTA 5 को अपने एंड्रॉयड फ़ोन में कैसे खेलें, वो भी ऑफिशियल मेथड से, क्योंकि कोई ट्रिक काम नहीं आने वाली। आप सभी को पता है, आपने आई थिंक 3-4 साल से आप ट्राई ज़रूर कर रहे होगे। तो यहाँ पे ऑफिशियल मेथड है क्या, तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज़ है। जैसे कि आप सभी को पता है कि Xbox Game Pass जो कि मोबाइल के लिए लॉन्च हुआ था एक्स क्लाउड गेमिंग सर्विस के नाम से, जो कि आपको मोबाइल पे एक सॉफ्टवेयर आता है, Play Store पे ऐप है सॉरी, जिसका नाम है Xbox Game Pass, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद सिर्फ 50 या 60 रुपये, हद से ज़्यादा सत्तर रुपये, सत्तर रुपये महीने देने के बाद ना आप GTA 5 अपने एंड्रॉयड फ़ोन में खेल सकते हो। रिक्वायरमेंट्स क्या है, आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए और आपका फ़ोन उस ऐप को सपोर्ट करे। उसके लिए रिक्वायरमेंट्स कोई ज़्यादा नहीं है, बड़े आराम से आपके फ़ोन में वो वाला ऐप है वो चलने वाला है। सिर्फ 70-80 एम बी का ऐप है। इसके अलावा भाई फिर भी काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं कि GTA 5 उसमें कैसे खेलेंगे। तो आप सबको बता दूं, पहले GTA 5 ना आज से एक साल पहले उससे रिमूव कर दिया गया था भाई Xbox Game Pass में। वो सिर्फ एक्सबॉक्स कंसोल्स वालों के लिए आता था फ्री, लेकिन उसको उसको रिमूव कर दिया गया था। लेकिन आप सभी यहाँ पे गैजेट 360 का आर्टिकल देख सकते हो भाई। यहाँ पे और भी बहुत सारी वेबसाइट पे न्यूज़ आई है, जैसे कि आप देख सकते हो GTA 5 coming back to Xbox Game Pass xCloud on April 8। April 8 already निकल चुका है और ये एक्स क्लाउड में ऐड हो चुका है। इसके अलावा 50 से ओवर एक्स क्लाउड गेम्स ऐसे हैं जिनमें टच कंट्रोल्स की सुविधा दी गई है। अगर आपके पास कंट्रोलर नहीं है ना, काफ़ी लोगों के पास एक्सबॉक्स का कंट्रोलर नहीं है या काफ़ी एक्सपेंसिव है, लेना नहीं चाहते, तो भाई यहाँ पे 50 से ज़्यादा गेम्स हैं जिनमें टच कंट्रोल सपोर्ट दे दिया गया है। आपको वर्चुअल कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक्स क्लाउड ऑन अप्रैल 8, तो भाई GTA 5 मतलब एक्स क्लाउड में भी ऐड कर दिया गया और गेम पास में भी ऐड कर दिया गया है। और यहाँ पे मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा, यहाँ पे मैं एक्सबॉक्स गेम जो ऐप है ना उसको खोल के दिखाऊंगा कि एक्स क्लाउड गेमिंग में GTA 5 आ चुका है या नहीं। लेकिन एक छोटी सी दिक्कत है भाई, अगर आप पूरा आर्टिकल रीड करोगे तो बिल्कुल लास्ट में लिखा हुआ है xCloud is only available for Android user and is yet to launch in India. अभी इंडिया में लॉन्च होना बाकी है। और यहाँ पे आपको Xbox Game Pass की अल्टीमेट मेंबरशिप लेनी पड़ेगी जो कि 70 रुपये के आसपास, एक डॉलर के आसपास रहेगी एक मंथ के लिए। उसके बाद चार्जेस ज़्यादा है, लेकिन आप एक मंथ के लिए ट्रायल कर सकते हो भाई। लेकिन यहाँ पे मेंबरशिप लेने के बाद आप गेम बड़ी आसानी से खेल सकते हो, लेकिन इंडिया वाले अभी नहीं खेल सकते क्योंकि ऑफिशियल तौर पे ये सर्विस इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है।
आ, अभी तक ये बीटा एक्सेस में ही चल रही थी काफ़ी कंट्रीज़ में, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने खुद कहा था कि वो अगले साल इसको इंडिया और जापान के लिए लॉन्च कर देंगे। तो हो सकता है इस साल के एंड तक आपको ये सर्विस देखने को मिल जाए। उसके बाद आप जी टी ए फाइव क्या भाई जितने भी Xbox Game Pass में गेम है ना पीसी वाले, वो सारे आप अपने फ़ोन में खेल सकते हो। अभी मैंने ऐप तो डाउनलोड कर ही लिया है, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे आप जी टी ए फाइव है या नहीं। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने Xbox Game Pass का ऐप है वो ओपन कर लिया और यहाँ पे मैंने साइन इन कर लिया। आप अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से साइन इन कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो भाई अलग अलग कैटेगरी दी हुई है। यहाँ पे एक्स क्लाउड की कैटेगरी है, इसके अलावा पीसी की कैटेगरी है और कौंसल की कैटेगरी है। नॉर्मल तीनों के लिए गेम पास होता है, आप सभी को पता है, एक गेम पास खरीदने की ज़रूरत है भाई, तीनों के लिए मिलता है। लेकिन हमें मतलब है सिर्फ एक्स क्लाउड से, क्योंकि हमारे पास कोई गेमिंग पीसी नहीं है, हमारे पास कोई गेमिंग कंसोल नहीं है, हम बिना उसके मोबाइल में जी टी ए फाइव खेलना चाहते हैं। अगर आप एक्स क्लाउड में जाओगे देख सकते हो बहुत सारे नीचे टच कंट्रोल्स वाले गेम्स की डिटेल अलग से बताई हुई है ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो कि कंट्रोलर के साथ कौन सी चलेगी और टच कंट्रोल्स वाले कौन सी है। तो यहाँ पे इन्होंने पूरा सेक्शन अलग किया हुआ है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे आप देख सकते हो रिसेंटली एडेड में ज़ॉम्बी आर्मी फोर, इसके अलावा जी टी ए फाइव भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो भाई G T A five add हो चुका है, लेकिन मैं अभी इसको प्ले नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास गेम पास भी नहीं है। अगर मेरे पास गेम पास होता भी, हालांकि मैंने पीसी पे बहुत पहले लिया था, लेकिन अगर मेरे पास गेम पास होता भी तब भी मैं इसको नहीं खेल सकता क्योंकि भाई ऑफिशियल तौर पे ये वाली सर्विस है वो इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। तो थोड़ा सा टाइम वेट और करना पड़ेगा, उसके बाद हम इसको बड़ी आसानी से खेल पाओगे। और आपको ये गुड न्यूज़ कैसी लगी कि भाई फाइनली जी टी ए फाइव मतलब ड्रीम कम्स ट्रू, मतलब ड्रीम्स पूरे होने वाले हैं भाई, आप जी टी ए फाइव खेल पाओगे। और सबसे अच्छी बात पता क्या है, क्योंकि नॉर्मली जो आप वीडियोस देखते थे उसमें बताते हैं आपके पास पीसी होना चाहिए या कंसोल होना चाहिए, उसके बाद आप अपने मोबाइल में खेल सकते हो। लेकिन यहाँ पे ना ही आपके पास पीसी होना चाहिए और ना ही आपके पास कोई कंसोल, ये एक एक्स क्लाउड गेमिंग सर्विस है जिसकी मदद से आप डायरेक्ट पीसी के गेम्स अपने एंड्रॉइड फ़ोन में खेल सकते हो। भाई मैं तो इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, बाकी आप कितने हो या नहीं ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए अपने दोस्तों के साथ ये वाली इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करना भाई, ताकि वो भी खुश हो सके। प्लीज़ ज़रूर शेयर करना और वीडियो को लाइक भी कर देना। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर सेट करना, तभी आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। And thanks for watching this video.